हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे मध्यप्रदेश के मंथली करंट अफेयर, जिसमें हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के अप्रैल माह में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए हैं उनके बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं यानी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। मध्यप्रदेश के जितने भी एग्जाम होंगे उनके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। दोस्तों कम से कम इस वीडियो में टॉप 40 से ज़्यादा क्वेश्चन लिए गए हैं। वीडियो को और हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया, तो आप इस वीडियो को बहुत गौर से देखिए। दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार का कौन सा संस्करण 2021 में शुरू किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्यारहवां संस्करण। युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार का ग्यारहवां संस्करण हाल ही में 2021 में शुरू किया गया है। दोस्तों ये जो वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास है वह भारत और यूएसए के बीच किया जाता है और 2021 का यह युद्ध अभ्यास हिमाचल प्रदेश में हुआ है। दोस्तों वज्र प्रहार के अलावा भारत और यूएसए के बीच पैसेक्स युद्ध अभ्यास भी होता है। Next question is global gender gap index में भारत की रैंक क्या है? इंग्लिश में what is the rank of the global gender gap index? तो इसका सही ऑप्शन है 140वीं। भारत की इस इंडेक्स में 140वीं रैंक है। वहीं अगर बात करें पहले स्थान पर तो आइसलैंड पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर फिनलैंड और नॉर्वे थर्ड स्थान पर है और भारत की रैंक है 140वीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहब फाल्के अवार्ड 2021 में किसे दिया गया है? तो दोस्तों यह अवार्ड 2021 में रजनीकांत को दिया गया है। दोस्तों ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। दादा साहब फाल्के अवार्ड 2021 रजनीकांत को दिया गया था। अगर बात करें 2020 की तो 2020 में यह अवार्ड अमिताभ बच्चन को दिया गया है। तो एक और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों दादा साहब फाल्के अवार्ड के बारे में आपको बता दें। पहला अवार्ड उन्नीस सौ उनहत्तर में देविका रानी को दिया गया था और जो दादा साहब फाल्के हैं यही father of the Indian cinema कहे जाते हैं। तो आपको इतना इस क्वेश्चन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the world in 2030 public survey report किसके द्वारा तैयार की गई है? तो दोस्तों यह रिपोर्ट यूनेस्को के द्वारा तैयार की गई है। आपको यूनेस्को के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बता दें, इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में की गई थी। मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है और जो महानिदेशक हैं वह एक महिला है जिनका नाम आंद्रे अजोले है। तो आपको इतना यूनेस्को के बारे में याद रखना है। और एक इन्होंने एक रिपोर्ट पेश की है जिसमें बताया गया है द वर्ल्ड इन 2030 यानी 2030 में विश्व कैसा होगा उसके बारे में। तो ये रिपोर्ट आपको याद रखना है और इसका नाम है the world in 2030 public survey report. Kalinga Ratna award 2021 हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल को दिया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है आंध्र प्रदेश के राज्यपाल। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन को कलिंग रत्न अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है।
बात आइए आंध्र प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके लोकेशन के बारे में बता दें। सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 में किया गया था। यहाँ की जो राजधानी वह अमरावती है। आपको बता दें 2014 में यह तमिलनाडु से अलग, सॉरी तेलंगाना से अलग किया गया था। यहाँ के जो राज्यपाल हैं वह विश्वभूषण हरिचंदन है। मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं। राज्यसभा की कुल 11 है और लोकसभा की कुल 25 सीटें हैं आंध्र प्रदेश में। यहाँ का जो नृत्य है वह फेमस कुचिपुड़ी है। मछली यहाँ की जो राज, राजकीय मछली है वह गवस है। यहाँ का जो राजकीय पुष्प है या फूल है वह जास्मिन है। फल मैंगनी फेरा इंडिका है। अगर बात करें राजकीय पेड़ की तो नीम का पेड़ यहाँ का राजकीय पेड़ है। और अगर खेल की बात करें तो राजकीय खेल आंध्र प्रदेश का कबड्डी है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो लास्ट में लिखे हैं आपको याद रखना है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। ये इंग्लिश में है, आप इसको याद कर सकते हैं और देख भी सकते हैं। एक बार रिवाइज जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डिजिट इंश्योरेंस का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। विराट कोहली को डिजिट इंश्योरेंस का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। दोस्तों बात आई है विराट कोहली के ब्रांड एम्बेसडर की, तो आपको कुछ इनके ब्रांड जो है उनके बारे में बता दें तो Vivo, iQOO, Blue Star, Himalaya, Myntra, Google Duo, Puma, MPL, Hero MotoCorp और ब्रोगन, इन सभी के ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली हैं। और इसी के साथ डिजिट इंश्योरेंस का भी ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में इन्हें बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में शशिकला जावलकर का निधन हुआ, ये कौन थी? तो दोस्तों ये एक फेमस अभिनेत्री थी जिन्हें पद्मश्री दिया गया था 2007 में। आपको याद रखना है इनकी 88 वर्ष की उम्र में मृत्यु हो गई है। और अगर बात करें इनकी शशिकला जावलकर की पहली फिल्म की, तो जीनत इनकी पहली फिल्म थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम वन गमन मार्ग किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो दोस्तों इसका सबसे इजी आंसर और सबसे सही उत्तर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में राम वन गमन मार्ग बनाया जा रहा है। दोस्तों भगवान श्री राम जिस जिस मार्ग से वो श्रीलंका या फिर लंका गए थे, उसी मार्ग को, उसी मार्ग पर यह राम वन गमन मार्ग बनाया जा रहा है, जिसमें 210 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जाएगी जो चित्रकूट, अयोध्या, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, राजापुर आदि शहरों को जोड़ेगी। बस दोस्तों बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो आपको मैप में ये देख पा रहे होंगे, ये लोकेशन है मैप में उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 में की गई थी। राजधानी लखनऊ है। यहाँ के जो गवर्नर है आनंदीबेन पटेल हैं। एक और फैक्ट आपको याद रखना है, आनंदीबेन पटेल मध्यप्रदेश की भी गवर्नर हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। राज्यसभा की 31 सीटें और लोकसभा की कुल 80 सीटें हैं। दोस्तों एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको मैं यहाँ पर बता दूं कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा विधान परिषद की सीटें या फिर विधान परिषद के सदस्य भी है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे लंबा रेलवे ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? तो ये है चिनाब नदी पर। दुनिया का सबसे लंबा जो ब्रिज बनाया गया है वह चिनाब नदी पर बनाया गया है। दोस्तों यह जम्मू कश्मीर में स्थित है और इसकी जो जो ऊंचाई है वह तीन सौ उनसठ मीटर है। तो आपको याद रखना है the world's highest railway bridge in being built on a which river, जिसका सही ऑप्शन है चिनाब रिवर। हाल ही में एन वी रमना को भारत के कौन से सीजीआई के पद के लिए नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये भारत के 48वें चीफ जस्टिस यानी मुख्य सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होंगे। इनका नाम है एन वी रमना। दोस्तों इससे पहले सैंतालीसवें चीफ चीफ जस्टिस कौन थे? आप कमेंट बॉक्स में इसका उनका नाम जरूर लिखिएगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रत्येक 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें इस दिवस की शुरुआत 1950 से की गई थी और इस बार यानी 2021 में जो विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम रखी गई है वह building a fairer healthier and world for everyone, ये थीम 2021 में रखी गई है। मधुकीर्ति पोर्टल और हनी कॉर्नर का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों इस मधुकीर्ति पोर्टल और हनी कॉर्नर का शुभारंभ हमारे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा किया गया है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये याद रखना है। मधुकीर्ति पोर्टल और हनी कॉर्नर का शुभारंभ नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा किया गया है। भारत में जो कोरोना वायरस का डबल म्यूटेंट पाया गया है उसका नाम क्या रखा गया है? तो दोस्तों इसका नाम B point one point six one seven रखा गया है। दोस्तों हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि जो भी ऐसे नाम दिए गए हैं वो टेम्परेरी नाम दिए गए हैं, इनके अलावा अच्छे तरीके से सभी वायरेंट की सभी जो म्यूटेंट हैं उनके नाम रखे जाएंगे। लेकिन फिलहाल जो भारत में डबल म्यूटेंट वायरस पाया गया था उसका जो नाम है वह B point one point six one seven रखा गया है। ये जो पहला है B point one point one seven, ये दोस्तों यूके वेरिएंट का नाम है, और जो सेकंड है B point one point three five one, ये साउथ अफ्रीका वेरिएंट का नाम है। छत्तीसगढ़ का वीरानी पुरस्कार हाल ही में किसे दिया गया है? तो दोस्तों यह पुरस्कार दुती चंद्र को दिया गया है। जैसा कि आप जानते हैं भारत की दुती चंद्र एक बेहतरीन धावक हैं और इन्हें यह अवार्ड छत्तीसगढ़ के द्वारा दिया गया है जिसका नाम है वीरानी पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सांस्कृतिक परिषद का कौन सा स्थापना दिवस 2021 में मनाया गया है? तो दोस्तों इसका इकहत्तरवां स्थापना दिवस 2021 में मनाया गया है। अब ये भारतीय सांस्कृतिक परिषद होती क्या है आपको इसके बारे में बता दें तो इसका फुल फॉर्म होता है इंग्लिश में इंडियन कल्चर काउंसिल। आपको बता दें इसकी स्थापना 1950 में की गई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और जो वर्तमान में महानिदेशक हैं वह दिनेश पटनायक हैं। आपको इतना भारतीय सांस्कृतिक परिषद के बारे में याद जरूर रखना है।
Next question, BAFTA film award में बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? तो दोस्तों इसमें बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड नोमाडलैंड को दिया गया है। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। बाफ्टा फ़िल्म अवार्ड 2021 में नोमाडलैंड को दिया गया है, वहीं 2020 में 1917 को यह अवार्ड दिया गया था। आपको दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें, जो बाफ्टा अवार्ड है इसके बारे में। तो बाफ्टा का फुल फॉर्म होता है ब्रिटिश एकेडमी फ़िल्म अवार्ड। इसका यह चौहत्तरवां संस्करण 2021 में आयोजन किया गया था। दोस्तों इसका आयोजन यूके यानी यूनाइटेड किंगडम में प्रतिवर्ष किया जाता है। पहला अवार्ड उन्नीस सौ उनचास में दिया गया था। अब कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। ये तो फ़िल्म का नाम हो गया, जो बेस्ट फ़िल्म है वह नोमाडलैंड है। इसके अलावा और भी जो बेस्ट एक्टर हैं उसका अवार्ड एंथोनी हॉपकिंस को दिया गया है। बेस्ट एक्ट्रेस 2021 का अवार्ड फ्रांसिस एमसी डोरमैंड को दिया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, आपको इनके बारे में याद रखना है। हाल ही में भारत ने किस देश की वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो दोस्तों भारत ने हाल ही में रशिया की स्पुतनिक फाइव को मंजूरी दी है। ये कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। दोस्तों भारत में जो मंजूरी देने वाली जो संस्था है उसका नाम क्या है? तो आपको ये मैं बता दूँ, जो भारत में वैक्सीन को मंजूरी दी है उस संस्था का नाम central drug standard control organisation है, जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है और जो इसके जनरल हैं वह है वीजी सोमानी। आपको इतना इसके बारे में याद रखना है। दोस्तों बात आई है रूस की, तो आपको बता दें विश्व का एकमात्र देश है जो दो महाद्वीप में फैला हुआ है, वह है रूस, यानी विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस। यहाँ की राजधानी मॉस्को है। जो राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन है, प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तिन है और यहाँ की जो मुद्रा है वह रूसी रूबल है। तो इतना रशिया के बारे में आपको याद रखना है। जलियांवाला बाग हत्याकांड 2021 को कितने वर्ष पूरे किए हैं? तो दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड ने हाल ही में 102 वर्ष पूरे किए हैं। आपको बता दें 13 अप्रैल 1919 में यह हत्याकांड किया गया था। 20 करोड़ से अधिक जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है वहां पर 20 करोड़ रुपए से पर का रिनोवेशन किया जा रहा है। हाल ही में किसे 24वां चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया है? तो दोस्तों सुशील चंद्रा को हाल ही में 24वां चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया है। दोस्तों अब कुछ और नाम जो स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे उनके बारे में बता दें तो पी के सिन्हा ये प्रधानमंत्री के प्रमुख सलाहकार हैं। अगर हम गौरगी कौल की बात करें तो ये रक्षा और वित्त सचिव हैं। अगर हम तरुण बजाज की बात करें तो ये राजस्व सचिव हैं। तो आपको इन चारों के बारे में इतना याद रखना है। और चौबीसवां chief election commissioner Sushil Chandra को बनाया गया है।
भारत एनर्जी डैशबोर्ड संस्करण 2.0 लॉन्च किस विभाग के द्वारा किया गया है? तो दोस्तों इसका सबसे सही आंसर है नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग के द्वारा भारतीय एनर्जी डैशबोर्ड संस्करण 2.0 लॉन्च किया गया है। सबसे पहले तो आपको बता दें, नीति आयोग का गठन 2015 में किया गया था। दोस्तों इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके जो चेयरमैन हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं। अब आप मुझे ये कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि नीति आयोग का प्रथम चेयरमैन कौन था। दोस्तों इस, इस वक्त जो नीति आयोग के सीईओ है वह अमिताभ कांत हैं और वाइस चेयरमैन है राजीव कुमार। तो इतना आपको नीति आयोग के बारे में याद रखना है। रायसीना डायलॉग 2021 में किस देश के प्रधानमंत्री शामिल हुए हैं? तो दोस्तों इसका आंसर जो है वह डेनमार्क है। डेनमार्क के जो प्रधानमंत्री हैं वह रायसीना डायलॉग 2021 में शामिल हुए हैं। दोस्तों रायसीना डायलॉग सिंगापुर की तर्ज पर भारत में किया जाने वाला डायलॉग है। इसमें डेनमार्क के अलावा रवांडा के राष्ट्रपति को भी शामिल किया गया है। Next question, sir Richard Hadlee पदक हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है केन विलियमसन। केन विलियमसन जो न्यूजीलैंड के एक बैट्समैन और वहां के कैप्टन हैं क्रिकेट टीम के, उन्हें सर रिचर्ड हेडली पदक से सम्मानित किया गया है 2021 में। दोस्तों आपको बता दें पिछले छह वर्ष में यह चार बार अवार्ड केन विलियमसन को, केन विलियमसन को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नाडा का महानिदेशक चुना गया है? तो यह है सिद्धार्थ लोंगजाम। सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम को हाल ही में नाडा का महानिदेशक चुना गया है। दोस्तों बात आई है नाडा की, तो चलिए आपको नाडा के बारे में बताते हैं। दोस्तों नाडा का full form national anti doping agency होता है। इसका जो भावार्थ है यानी जो मोटो है वह प्ले फेयर है। इसका गठन 24 नवंबर 2005 को किया गया था। मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके जो अध्यक्ष हैं वह खेल मंत्रालय इसका अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदूषण मुक्त पोत वह कौन सा देश लॉन्च करेगा, यानी which country will be launched a pollution free vessel. तो इसका सही ऑप्शन है यूके। यूके 2025 तक, यानी यूके 2025 तक प्रदूषण मुक्त पोत का शुभारंभ या लॉन्च करेगा। दोस्तों आपको बता दें यह जो पोत है वह 300 मीटर लंबा होगा, 46 मीटर चौड़ा होगा और 60 मीटर इसकी ऊंचाई होगी। इसमें 485 यात्री सफर कर सकेंगे। ऐसा पोत यूके के द्वारा बनाया जाएगा जिसे 2025 में लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों बात आई है यूके की, तो आपको बता दें ये लोकेशन आप देख पा रहे होंगे, ये है यूके। यूके की राजधानी है लंदन। यहाँ के जो सम्राट है वह एलिजाबेथ द्वितीय है। प्रधानमंत्री यहाँ के जो है वह बोरिस जॉनसन है और जो मुद्रा है वह पाउंड स्टर्लिंग है। दोस्तों कुछ दो तीन देशों को मिलाकर पूरा यूके बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का दूसरा सबसे बड़ा कोविड 19 सेंटर कहाँ शुरू किया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में देश का दूसरा सबसे बड़ा कोविड 19 सेंटर शुरू किया गया है। दोस्तों यह सेंटर राधा स्वामी सत्संग ब्यास के द्वारा शुरू किया गया है, जिसमें 2000 बेड हैं। दोस्तों इससे पहले जो सबसे बड़ा कोविड केयर सेंटर शुरू किया गया था वह दिल्ली के छतरपुर में किया गया था, जिसमें 10,000 बेड थे और इंदौर वाले में 2000 बेड हैं। अब बात आई है इंदौर की, तो चलिए आपको मैप में इसकी लोकेशन और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में इंदौर की चर्चा करते हैं। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है इंदौर की। इंदौर के बारे में आपको बताएं तो मध्यप्रदेश की आर्थिक राजधानी और मिनी मुंबई के नाम से इसे जाना जाता है। मध्यप्रदेश की मौसम वेधशाला और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र की स्थापना भी इंदौर में की गई है। लेजर किरण परमाणु ऊर्जा संस्थान की स्थापना इंदौर में की गई है। मध्यप्रदेश राज्य आयोग और वित्त आयोग की स्थापना भी इंदौर में की गई है। भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली महू है, यह भी इंदौर के पास ही है और यहीं यानी इंदौर में सर्वप्रथम पुलिस कमिश्नर प्रणाली मध्यप्रदेश में लागू की गई थी। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट हमने इंदौर के बारे में चर्चा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन चैंपियनशिप की उनसठ किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो सरिता मोर, सरिता मोर ने एशियन चैंपियनशिप के उनसठ किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है। आपको बता दें यह दोस्तों सीमा बेसला जो है यह इनके साथ हैं और जिन्होंने 50 किलोग्राम में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनजीटी ने कितने शहरों में प्रदूषण रोकने टास्क फोर्स का गठन किया है? तो एनजीटी ने 124 शहरों में प्रदूषण रोकने के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। अब ये एनजीटी क्या है आपको इसके बारे में बता दें तो इसका full form national green tribunal होता है, जिसका फॉर्मेशन 2010 में किया गया था। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और हेड है अरुण गोयल। विजडन अल्मेना 2020 के दशक का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसे चुना गया है? तो दोस्तों इसका जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है वह विराट कोहली को चुना गया है। तो इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। आपको बता दें 2008 में विराट कोहली ने डेब्यू किया था, 2011 वर्ल्ड कप टीम का और 2013 चैंपियंस ट्रॉफी का हिस्सा रहे हैं और वर्तमान में ये भारतीय टीम के कप्तान भी हैं। क्लाइमेट चेंज में होने वाले खतरों में सबसे संवेदनशील राज्य किसे बताया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है झारखंड। झारखंड को क्लाइमेट चेंज में होने वाले खतरों में सबसे संवेदनशील राज्य बताया गया है। वहीं दूसरे स्थान पर मिजोरम को बताया गया है। आईआईटी मंडी, गुवाहाटी, आईएफएससी बेंगलुरु के द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें इन दोनों को सबसे संवेदनशील राज्य क्लाइमेट चेंज के आधार पर बताया गया है। वहीं अगर बात करें सबसे कम संवेदनशील राज्य कौन सा है, तो महाराष्ट्र सबसे कम संवेदनशील राज्य क्लाइमेट चेंज को लेकर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड 2021 से नवाजा गया है? तो ये हैं सुष्मिता सेन। सुष्मिता सेन को champions of the change award 2021 से नवाजा गया है। महिला सशक्तिकरण तथा सामाजिक कल्याण हेतु इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय नागरिक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 21 अप्रैल को नागरिक सेवा दिवस यानी नेशनल सिविल सर्विस डे मनाया जाता है। दोस्तों इसी दिन गृह मंत्री वल्लभ भाई पटेल ने उन्नीस सौ सैंतालीस में अधिकारियों को संबोधित किया था, तब से यह नागरिक सेवा दिवस मनाया जाना शुरू किया गया। ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन में 87 यानी सतासीवां स्थान है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आपको याद रखना है। ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का स्थान है 87। वहीं अगर बात करें इसमें पहले स्थान पर कौन है, तो स्वीडन इसमें पहले स्थान पर है। अब ये ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स कौन जारी करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यह इंडेक्स जारी किया जाता है। पीएम केयर फंड की मदद से कितने ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने की योजना बनाई गई है? तो दोस्तों पीएम केयर फंड की मदद से एक सौ बासठ यानी 162 पीएम केयर फंड ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने की योजना बनाई गई है। दोस्तों ये पीएम केयर फंड क्या है, आपको इसके बारे में याद रखना है, इसका फुल फॉर्म मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो प्रधानमंत्री citizen assistance and relief in emergency situation fund, ये जो फुल फॉर्म है वह आपके किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, आपको याद रखना है। और ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने की योजना एक सौ बासठ जगह बनाई जा रही है। ओपीसीडब्ल्यू द्वारा बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में किसे चुना गया है? तो ओपीसीडब्ल्यू के द्वारा बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में सीजी मुर्मू यानी गिरीश चंद्र मुर्मू को चुना गया है, जो दोस्तों वर्तमान में भारत के कैग हैं और तीन साल हेतु इन्हें इस पद के लिए चुना गया है। अब ये ओपीसीडब्ल्यू है क्या, चलिए आपको इसके बारे में बताते हैं। ओपीसीडब्ल्यू का full form organisation of prohibition of chemical weapons होता है। इसका फॉर्मेशन या स्थापना 29 अप्रैल उन्नीस में की गई थी। हेडक्वार्टर हैग नीदरलैंड में है और जो डायरेक्टर जनरल हैं वह हैं फर्नांडो एरियास। तो इतना आपको ओपीसीडब्ल्यू के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे ऊंचा जैनालय किस जिले में बनाया जा रहा है? तो सागर में दुनिया का सबसे ऊंचा जैनालय बनाया जा रहा है। चलिए दोस्तों बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बताते हैं।
मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है सागर जिले की, मध्यप्रदेश के मैप में। भारत का हृदय के नाम से सागर को जाना जाता है। मध्यप्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरन में देखने को मिलता है। नापतौल प्रशिक्षण संस्थान और स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स की स्थापना भी सागर में ही की गई है। मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य नौरादेही सागर में ही स्थित है। बीना तहसील में ऑयल रिफाइनरी ओमान की सहायता से लगाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के एकमात्र रजत मंदिर कहाँ बनाया जा रहा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है टीकमगढ़। टीकमगढ़ में विश्व का एकमात्र रजत मंदिर बनाया जा रहा है। दोस्तों यह जो मंदिर है वह 130 फीट लंबा, छियानवे फीट चौड़ा होगा। दो क्विंटल चांदी से 24 प्रतिमाएं तीर्थकरों की बनाई जाएंगी। तो ये आपको याद रखना है। चलिए बात आइए टीकमगढ़ की, तो आपको टीकमगढ़ की कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। सागर संभाग का एक जिला है टीकमगढ़। मध्यप्रदेश की और भारत की प्रथम नदी जोड़ो परियोजना और नदी तालाब जोड़ो परियोजना टीकमगढ़ में ही शुरू की गई है। मध्यप्रदेश में सर्वाधिक तालाब टीकमगढ़ में ही है। टीकमगढ़ को बुंदेलों के शौर्य की भूमि के नाम से जाना जाता है और हरदौल की मनौती यहीं पर मांगी जा मांगी जाती है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट हुए टीकमगढ़ के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचडीएफसी बैंक का अंशकालिक अध्यक्ष हाल ही में किसे चुना गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है अतनु अंतनु चक्रवर्ती। अंतनु चक्रवर्ती को एचडीएफसी बैंक का हाल ही में अंशकालिक अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों ये 2021 से आने वाले तीन साल हेतु चुना गया है। जो अंतनु चक्रवर्ती हैं वह उन्नीस सौ पचासी आईएएस बैच के अधिकारी हैं। आपको बता दें एचडीएफसी बैंक के जो सीईओ हैं वह शशिधर जगदीशन हैं। तो आपको इतना इन सभी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। आपको बता दें इस बार 2021 में जो इसकी थीम रखी गई है वह reaching the zero malaria target, ये थीम रखी गई है 2021 में। आईपीएल में एक ओवर में सबसे ज्यादा सैंतीस रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये हैं दोस्तों हमारे रविंद्र जडेजा, सर रविंद्र जडेजा। आईपीएल में सबसे ज्यादा एक ओवर में सैंतीस रन इन्होंने ही बनाए हैं। दोस्तों ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पाठ्यक्रम में रामायण और महाभारत का पाठ पढ़ाया जाएगा? तो दोस्तों ये है सऊदी अरब। सऊदी अरब के स्कूलों के पाठ्यक्रम में हमारे रामायण और महाभारत का एक पाठ या अध्याय ऐड किया गया है। तो आपको इतना इसके बारे में याद रखना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है।
दोस्तों बात आई है सऊदी अरब की, तो मैप में आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों मैप में ये लोकेशन आप देख पा रहे होंगे सऊदी अरब की है। सऊदी अरब का जो मोटो है वह है भगवान के सिवा कोई भगवान नहीं, मोहम्मद ईश्वर के दूत हैं। इंग्लिश में there is no god but God, Muhammad is a messenger of God. यहाँ की जो राजधानी वह रियाद है, मुद्रा सऊदी रियाल है। यहाँ के जो राजा है वह सलमान है और crown prince Mohammed bin Salman है। तो इतना आपको सऊदी के बारे में याद रखना है। The living mountain a fable for our times यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों इस पुस्तक को लिखने वाले हैं अमिताभ घोष। अमिताभ घोष ने the living mountain a fable for our times ये पुस्तक लिखी है। दोस्तों आपको बता दें 2019 में इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और अंग्रेजी में ज्ञानपीठ पुरस्कार पहली बार अमिताभ घोष को ही दिया गया। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको इनके बारे में याद रखने हैं। Candler a good government index में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसमें भारत का उनचासवां स्थान है। तो सही ऑप्शन हो जाएगा three. Candler a good government index में भारत का उनचासवां स्थान है। वहीं अगर बात करें पहले स्थान की तो इस लिस्ट में पहले स्थान पर है फिनलैंड। विश्व सैन्य व्यय रिपोर्ट में सबसे अव्वल राज्य कौन सा है? तो दोस्तों इस रिपोर्ट में सबसे अव्वल राज्य यूएसए है, दूसरे स्थान पर चाइना है। दोस्तों अगर बात करें भारत की तो भारत थर्ड स्थान पर आता है विश्व सैन्य व्यय रिपोर्ट में, यानी वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर रिपोर्ट में। दोस्तों ये जो रिपोर्ट है वह Stockholm international peace research institute के द्वारा जारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत का वित्त सचिव चुना गया है? तो दोस्तों टी एन सोमनाथन को हाल ही में भारत का वित्त सचिव चुना गया है। तो सही ऑप्शन है फोर्थ। दोस्तों कुछ और नाम आपको दिख रहे होंगे, आपको इनके बारे में बता दें। अजय भूषण पांडे ये भारत के वित्त सचिव थे, इनके स्थान पर टी एन सोमनाथन को बनाया गया है। बात करें अजय कुमार भल्ला की, तो दोस्तों ये गृह सचिव रह चुके हैं। वहीं अगर बात करें एस एन सुब्रमण्यम की, तो ये वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष हैं। तो इन चारों के बारे में आपको इतना याद रखना है। हाल ही में किसे एक्सिस बैंक का एमडी और सीईओ चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अमिताभ चौधरी को। अमिताभ चौधरी को हाल ही में एक्सिस बैंक का एमडी और सीईओ चुना गया है। तो इनके बारे में आपको इतना याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की अप्रैल 2021 के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए हैं मंथली उसके बारे में। वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल Studyuniverse को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं मध्यप्रदेश के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं करंट अफेयर के, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको लेकर आता हूँ। ये आईडी दी गई जिस पर आप हमें मेल कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरी है या जो भी आप क्वेश्चन करना चाहते हैं इस पर मेल कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।